Hello friends, कैसे हैं आप सब? आप सबका हमारे यूट्यूब चैनल GYAN SARITA रोचक जानकारी में बहुत बहुत स्वागत है। तो फ्रेंड्स, आज की video में हम बात करेंगे कि dosti karne se pahle हमें किन बातों का ध्यान रखना चाहिए,
क्योंकि dosti सिर्फ एक शब्द नहीं होता है, ये कुछ लोगों के बीच का वो संबंध होता है जिसमें खून का रिश्ता ना होते हुए भी वो रिश्ता बन जाता है जो सबसे ऊपर होता है। कई बार इस रिश्ते में लोग धोखा खा जाते हैं।
तो
किसी से dosti karne se pahle आप इन बातों का ध्यान जरूर रखें जिससे कि आप किसी भी परेशानी में ना पड़ सकें और कौन आपका सच्चा मित्र है और कौन सिर्फ दिखावे के लिए आपका दोस्त बनना चाहता है, इसकी पहचान आप कर सकें। कई लोग ऐसे होते हैं जो दुनिया के सामने अच्छा बनने के लिए कभी भी आपको आपकी गलतियों के बारे में सचेत नहीं करेंगे। वो भी नहीं चाहेंगे कि आप विकास करें, इसलिए वो आपकी गलतियों या अवगुणों के बारे में खुलकर बात नहीं करेंगे। इस तरह के लोग आपकी dosti के लायक नहीं होते हैं। जो लोग हर किसी के सामने आपकी गलतियों को बता देते हैं वो आपके कभी सच्चे दोस्त नहीं बन सकते। उनका मकसद आपका अपमान करके सिर्फ आपको हंसी का पात्र बनाना होता है। सच्चा मित्र हमेशा आपके अवगुणों को अकेले में ही बात करके आपको समझाने की कोशिश करेगा। आज के समाज की प्रवृत्ति दूसरों को नीचा दिखाने की हो रही है, लेकिन जो व्यक्ति दुनिया के सामने आपके गुणों की व्याख्या करे, जो खुलकर आपको अपना समर्थन दे, वही सही मायने में आपका सच्चा मित्र हो सकता है। ऐसे लोगों को दोस्त बिल्कुल नहीं बनाना चाहिए जो अधर्म करते हैं। ऐसे लोगों के साथ रहने से माना जाता है कि उसके पाप भी आपके सिर लग जाते हैं। इसलिए अधर्म का हिस्सा बनने से बेहतर है कि आप ऐसे लोगों की संगत छोड़ दें। जिस व्यक्ति को हर छोटी बात पर गुस्सा आता है उस व्यक्ति से जितना दूर रहें उतना ही अच्छा है, क्योंकि ऐसे लोगों के बहुत सारे दुश्मन होते हैं, क्योंकि ये अपने शब्दों से हर किसी को चोट पहुंचाते रहते हैं। उस व्यक्ति को मूर्ख कहा जाता है जिसे अच्छे बुरे, धर्म अधर्म किसी का भी ज्ञान नहीं रहता। ऐसे दोस्त, ऐसे लोगों से dosti करना आपके जीवन में परेशानी खड़ी कर सकता है। Dosti karne se pahle ज़रूर सोच लेना चाहिए, क्योंकि कभी-कभी ऐसे मूर्ख व्यक्ति की वजह से आप भी परेशानी में फंस सकते हैं। जो लोग अपने आप को बहुत बड़ा साहसी समझते हैं और हर बात पर लड़ाई झगड़ा करने लगते हैं, अधिक साहस भी कई बार मुसीबत का कारण बन जाता है। ऐसे लोग जोश में आकर ऐसे काम कर जाते हैं जिन पर बाद में स्वयं ही पछताना पड़ता है। ऐसे इंसान से भी कभी dosti नहीं करना, करनी चाहिए जो कि घमंडी हो, उससे कभी भी मित्रता नहीं करनी चाहिए। ऐसे लोग आपको कभी भी आगे नहीं बढ़ने दे सकते। इन्हें डर होता है कि कहीं आप इनसे आगे ना निकल जाएं। तो फ्रेंड्स, अगर आप भी dosti करना चाह रहे हैं, किसी को अपना दोस्त बनाने जा रहे हैं, तो dosti karne se pahle आप उसके बारे में अच्छे से जान लीजिए कि वो इंसान अच्छा है या बुरा है। और अगर हमारी video आपको पसंद आई हो तो हमारी video को लाइक करें, शेयर करें और अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए, जिससे कि हमारी नई-नई video आप सबसे पहले देख सकें।